नमस्कार दोस्तों आज हम काम करेंगे होंडा की कटिंग का की कटिंग करेंगे फोटो खीच के हो इसके लिए हमें यहां पे दो अपसन दियो है ठेख फ़ोटो टू रेकोग्नाइज बिटिन और एक आप्सन में वहिकल डेटाबेस में भी आप आप आके करेंगे की वहिकल डेटाबेस में ॡ लिए जाएंगे और आट हम डास की जाएंगे चाबी आती है जो ए जिध के लिए लग चाबी और अमेज़ द्रेट दो हम यहां पर एक पर ब्रॉट करेंगे फोटो के ऊपर से कट बाई बीटिंग ऑप्शन में जाएंगे डिकोट की यहां पर जो ऑप्शन दिया है लर्न की वाया फोटो उसको हम ओके करेंगे और कंटिन्यू करेंगे कि आपको की का एक क्लियर इमेज लेना है इस तरह से जैसे यह थोड़ा क्लियर इमेज नहीं आया तो आपको बैक करना है और फिल से एक बार इमेज ले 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 लिए और यह चाबी में एक्जेस्स कर देना है आपको जूम करके चाबी को यहां पर यह अभी चाबी एक्जेस्स हो गई है अभी यहां पर हमारा जो नेक्स प्रोसेस है यहां पर नेक्स्ट पर क्लिप करेंगे और यह एक एक बाइटिंग के उपर जाके हमें बाइटिंग रीट करना इस तरह से यह 6 नमबर है अभी इस साइट यह तीन नमबर है यह एक नमबर है यह 5 नंबर है यह 5 नंबर है इस तरह से आपको यह पॉइंट को जो बाइटिंग है वहां पर ला देने हैं अभी आपको कोई बाइटिंग में समझ नहीं आता है तो आप वहां पर तीन जगा पर क्वेश्चन मार रख सकते हो यहां पर सक्सिस पर क्लिक करना है अभी समझ सकते कि आप यहां पर कोई जगा पर आपको समझ में नहीं आया कि यह एक नंबर है या दो नंबर तो आप तीन जगा पर इस तरह से क्वेश्चन मार रख सकते हो यहां पर मैंने तीन जगा पर क्वेश्चन मार रख के मैं जैसे ही फाइन बाइटिंग पर क्वेश्चन करूंगा तो यहां पर पॉसिबिल्टीज आ जाएंगी तो हमारा जो था वो यह वाला था एल शिक्सिक्स फॉर आप इसको चाबी की चाबी से आप जैसे ही देखेंगे तो यह कम्प्रीट यही हमारा जो डीजाइन है वो आ रहा है और हमें की नमबर भी मिल रहा है तो यह शूर है कि यही बाइटिंग है और हम कटिंग कर सकते हैं अब नेक्स्ट प्रोसेस है की कटिंग का हॉत है हॉत है हॉत हम ना की चाबी ए साइट पर लगा दिये और कटिंग की यहां कटिंग की पे क्लिक करके continue यहां पे हम continue करेंगे 2.5 mm कटर से कटिंग करेंगे यहां हम बनाद चना यू यू यओ टIS यू यू यह कुर सार्चिंग जारगााμεians कि यह हमारा परफेक्ट चावी जैसा था वैसा ही कटिंग हो गया है तो आप इस तरह से होंडा का की cutting फोटो खीच के भी कर सकते हैं जैसे कि ये चावी आप देख रहे हो बहुत ही घिस गई है तो ये चावी को आप decode करने के लिए लगाएंगे तो decoding गलत होगा तो आप इस तरह से भी cutting कर सकते हैं Thank you